Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर लेकर के आई हूँ जिसका नाम है पैकिंग। ये एक बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है और इसके राइटर हैं जेरोम। जेरोम को अपनी पैकिंग करने की जो स्किल्स हैं उसके ऊपर बहुत घमंड है। उसे लगता है कि जितनी अच्छी वो पैकिंग कर सकता है उतना अच्छा कोई दुनिया में कर ही नहीं सकता। ये तीन दोस्त हैं और ये तीनों एक लंबी छुट्टी पर जाने का डिसाइड करते हैं और जब पैकिंग का काम आता है तो जेरोम कहता है कि तुम चिंता मत करो, मैं पैकिंग कर लूँगा, सारा सब सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो। और उसके जो दोस्त हैं जॉर्ज और हैरिस, जब वो ये सुनते हैं तो वो बड़े आराम से जा कर के एक चेयर पे फैल जाता है और एक अपने सोफ़ा पर बैठ कर के अपने पैर आराम से टेबल पे रख के फुर्सत में बैठा, बैठ जाता है। उसको जेरोम को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसे ये लगता था कि जब वो ये कहेगा कि ठीक है सब कुछ मेरे ऊपर छोड़ दो तो इसका मतलब ये होगा कि जॉर्ज और हैरिस वो दोनों पैकिंग कर रहे होंगे और बार बार जेरोम उनको जा कर के समझाएगा कि नहीं ये काम ऐसे करो, ये काम ऐसे करो, तुम्हें नहीं आता, तुम हट जाओ, मैं करके बताता हूँ, देखो इसको ऐसे करते हैं। इस तरह से वो ये सोचता था कि वो अपने पॉकेट्स में अपने हैंड्स को डाल के उन दोनों को हर काम के ऊपर बॉस करता रहेगा, उन्हें बार बार डांटता रहेगा। लेकिन जो रिएक्शन जॉर्ज और हैरिस ने दिखाया, यानी कि सारा काम उसके ऊपर छोड़कर जाके फुर्सत में बैठ गए, इस बात से इसको राइटर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। लेकिन उसने कुछ नहीं कहा और पैकिंग करने में लग गया। हालांकि जेरोम ये कहता था कि people who are not doing anything greatly irritated him. उसको बहुत इरिटेशन होती है उन लोगों से जो उसके आसपास सिर्फ उसे काम करता हुआ देखते रहते हैं और बिल्कुल भी हाथ नहीं बटाते। अब जेरोम पैकिंग करना शुरू कर देता है और यहाँ से शुरू होती है मज़ेदार कहानी। आइए देखते हैं कि जेरोम ने पैकिंग किस तरह की। अब जब पैकिंग शुरू हो गई है तो थोड़े ही समय में उसने सारा सामान एडजस्ट करके अपने फ्रेंड्स को इम्प्रेस करते हुए सारा सामान एडजस्ट किया और अपना सूटकेस बंद करके उसे पूरी तरह से पैक कर दिया। तब जाके हैरिस ने उसको बोला कि क्यों तुम अपने जूते पैक नहीं करने वाले हो? ये देख करके, सुन करके जेरोम को बड़ा गुस्सा आया। वो सोचने लगा ये अब तक बता नहीं सकता था जब मेरा बैग खुला हुआ था कि जूते पैक करना भूल गया हूँ। जब मैंने पूरा बैग पैक कर दिया, उसको चेन लगा के बंद कर दिया, अब ये मुझे याद दिला रहा है कि जूते पैक करना भूल गए हो। लेकिन गुस्से में बुनबुनाता हुआ उसने फिर से सूटकेस को खोला और खोलने के बाद उसने उसमें अपने जूते पैक किए।
और जब फाइनली दूसरी बार सूटकेस पैक होने के लिए तैयार था तो जिप लॉक करने से पहले उसके दिमाग में एक हॉरिबल आइडिया आया कि क्या मैंने अपना टूथब्रश पैक किया है या शायद नहीं किया। अब जेरोम ये बताता है कि उसके लिए सबसे ज़्यादा हॉरिबल आइडिया होता था उसका टूथब्रश। उसका टूथब्रश एक ऐसी चीज़ है जो हमेशा ट्रैवलिंग करते समय उसको परेशान करती थी, क्योंकि हमेशा ये होता था और वो नहीं जानता ऐसा क्यों होता था, पर होता था कि वो जब भी पैकिंग कर रहा होता था उसे एंड टाइम पे ध्यान आता था कि वो अपना टूथब्रश पता नहीं पैक किया है या नहीं पैक किया है। और इसी टेंशन में जब उसे नींद आती थी, रात को वो सोता था, तो सपने में भी उसे यही सपना आता रहता था कि पता नहीं टूथब्रश पैक किया या नहीं किया, शायद मैं अपना टूथब्रश ले जाना भूल गया हूँ। और इसी सपने से परेशान होके वो पसीने में तर-बतर होकर के बैठ जाता था। रात के समय में ही टूथब्रश को ढूँढने के लिए दौड़ लगाता था, टूथब्रश को उठा करके वापस अपने पास ले आता था। फिर सुबह होने पर उसी टूथब्रश को बिना ब्रश किए वापस पैक कर देता था। और जब लंच वगैरह ब्रश ब्रश करने का टाइम होता था ब्रेकफास्ट से पहले, तो उसे ध्यान आता था कि अरे अभी मैंने अपना टूथब्रश तो यूज़ किया ही नहीं है, उसे पैक कर दिया। फिर वो सारा सामान बाहर निकालता था और टूथब्रश को बाहर निकाल के उससे ब्रश करने के बाद उसे फर फिर होल्डर में वहीं टांग देता था, मतलब पैक करना भूल जाता था। और वो कहता है कि हमेशा लास्ट में यही प्रॉब्लम होती है कि बिल्कुल एंड मोमेंट पे जब मुझे रेलवे स्टेशन के लिए निकलना है तो मैं ये ध्यान आता है मुझे कि मैं अपना टूथब्रश पैक करना फिर भूल गया हूँ, यूज़ करने के बाद मैंने उसे वहीं छोड़ दिया था। फिर वो दौड़ता हुआ ऊपर जाता है, टूथब्रश उठाता है और फाइनली अपने कोट की पॉकेट में अपने हैंकरचीफ में लपेट करके उसको रख लेता है। यानी फाइनली टूथब्रश पैक नहीं हो पाया, उसे पॉकेट में ही कैरी करना पड़ रहा है। और इस बार भी जब उसको ये ध्यान आया कि शायद वो अपने टूथब्रश को पैक करना भूल गया है, तो उसने सारा सामान तितर बितर कर दिया। और वो कहता है मैंने सामान इतनी बुरी तरह फैला दिया था जैसे कि ये दुनिया बनाने से पहले भगवान ने सब कुछ चीज़ों को बनाने, दुनिया बनाने से पहले मैं सब करके अपने सामने फैला के रखा होगा। मेरे कमरा इतनी बुरी तरह फैल गया था। और फाइनली उसे अपना टूथब्रश कहाँ मिला? अपने ही जूतों के अंदर। और टूथब्रश देखकर उसे बहुत सुकून मिला और उसके बाद उसने फाइनली पैकिंग कर दी। अब सामान रहता था पैक करने के लिए हैम्पर्स का, यानी पैकिंग हैम्पर्स जो होते हैं, यानी बड़ी बड़ी बास्केट्स जिसमें खाने पीने का सामान रखते हैं, केवल वो पैक होना बाकी रह गई थी।
बीच में जॉर्ज ने पूछा, तुमने साबुन रख लिया? लेकिन जेरोम बहुत गुस्से में था। उसने कहा कि अब मैं बैग नहीं खोलूँगा, रखा है तो ठीक, नहीं रखा है तो ठीक। उस, इसलिए वो दोबारा पैकिंग खोलने में इंटरेस्टेड नहीं था। अब जॉर्ज और हैरिस ने कहा कि ठीक है, हैम्पर्स की पैकिंग की ज़िम्मेदारी हम लेते हैं। और हैरिस और जॉर्ज ये दोनों बहुत अच्छे पैकर्स नहीं थे। अब जब उन दोनों ने कह दिया कि ठीक है हम पैक कर लेंगे, तो जेरोम ने भी कहा चलो ठीक है तुम करो। अब वो देखता रहता है जेरोम के वो लोग प्लेट, कप, कैटल्स, केक, टमाटर, इन सब चीज़ों को बहुत ही उबड़ खाबड़ तरीके से उन बास्केट्स में रख रहे थे। कभी टमाटर के ऊपर हैवी चीज़ रख दी तो वो टमाटर स्क्वीज़ हो गया, उसको स्पून से बाहर निकालना पड़ रहा है। तो कभी मक्खन ज़मीन पे रख दिया, उसके ऊपर मक्खन को जूतों से कुचल के आगे निकल गए, जूते पे मक्खन चिपक गया, फिर मक्खन को ढूंढ रहे हैं। जैसे तैसे उस मक्खन को उठा करके एक चेयर के ऊपर रख दिया, चेयर के ऊपर आके हैरिस बैठ गया। हैरिस के बैठने से मक्खन हैरिस के पीछे चिपक गया। पूरे रूम में ढूंढते फिर रहे हैं। अब जब पूरे रूम में दोनों ढूंढते ढूंढते कि नहीं मक्खन यहीं रखा था, यहीं रखा था, ढूंढते ढूंढते एक दूसरे के सामने आके खड़े हो गए, तो फिर हैरिस के पीछे जाके जॉर्ज ने ढूंढा तो पता चला कि उसके पीछे मक्खन चिपका हुआ है। तब जाके फाइनली उसने मक्खन को एक कैटल में पैक कर दिया। और पैकिंग करने के टाइम पे पाइज जो हैं होती हैं उनको नीचे रख दिया, वो बहुत सॉफ्ट होती हैं लेकिन उनके ऊपर हैवी सामान रख दिया, जिसकी वजह से वो सारी की सारी स्मैश्ड हो गई। इस तरह से बहुत ही गड़बड़ तरीके से उन्होंने पैकिंग की। अब इस कहानी में एक और नया कैरेक्टर आता है, वो है एक डॉग जिसका नाम है मोंटमोरेंसी। मोंटमोरेंसी बहुत ही शरारती कुत्ता था और हमेशा जेरोम को परेशान करता रहता था। उसको ये लगता था कि अगर एक दिन भी उसका ऐसा निकल गया जिस दिन उसने जेरोम को परेशान नहीं किया तो वो दिन उसका बिल्कुल वेस्ट हो गया, सारा दिन बेकार चला गया। उसका सारा दिन एक ही टारगेट रहता था कि किसी तरह वो जेरोम को इतना परेशान कर ले कि जेरोम उसके पीछे कोई चीज़ या कोई फेंकने वाले बर्तन लेकर के उसके पीछे भागे और उसके ऊपर वो फेंक के बर्तन उसे परेशान उसे परेशान कर दे या फिर उसको गालियाँ बके, तब तक वो शांत होकर के नहीं बैठता था। इसलिए मोंटमोरेंसी वहाँ आ गया जब पैकिंग हो रही थी। अब वो अलग अलग चीज़ों पर बैठने लग गया। जब वो उन्हीं चीज़ों पर जाकर बैठ जाता था जिसको पैकिंग के लिए हैरिस उठा रहा होता था या जॉर्ज उठा रहा होता था। उसने जैम की बॉटल में अपनी टांग घुसेड़ दी और उसने नींबुओं को, जो वहाँ नींबू पड़े हुए थे, उनको इस तरह देखना शुरू किया जैसे कि वो कोई चूहे हैं। और उसने एक छोटी सी टोकरी में जब नींबुओं को डाल दिया गया तो उस छोटी टोकरी में उसने ऐसे जंप लगाई जैसे कि वो नींबू ना हो करके चूहे हों, और उन चूहों को जब तक वो कुचल नहीं देगा तब तक शांत नहीं बैठेगा। इस तरह उसने पूरी लगी लगाई बास्केट को बर्बाद कर दिया।
फाइनली जैसे तैसे करके वो पैकिंग पूरी की गई और अब हैरिस ने कहा कि उम्मीद है कि अब कोई वस्तु टूटी हुई नहीं मिलेगी। तब तीनों ने डिसाइड किया कि सुबह जल्दी जाना है तो उन लोगों ने सोने का डिसीज़न लिया। तो हैरिस ने पूछा कि को तुम बिस्तर के अंदर सोओगे या बाहर जा कर के सोओगे? तो जॉर्ज ने कहा कि तुम बताओ तुम मुझे, मैं तुम्हें कब जगा दूँ? अब इस बात के ऊपर बहस शुरू हो गई कि सुबह निकलना इस टाइम है, जगना इस समय है। आखिर में उन्होंने साढ़े छः बजे जगने का डिसीज़न लिया और शांति से जाकर सो गए। तो फ्रेंड्स, ये थी एक पैकिंग की कहानी जिसे ये सोचने वाला कि मैं बहुत अच्छा पैकर हूँ, उसने भी सब कुछ गड़बड़ किया और उसके फ्रेंड्स ने भी बुरी तरह गड़बड़ करने के बाद फाइनली वो पैकिंग पूरी कर ली। I hope आपको ये मज़ेदार कहानी बहुत अच्छी लगी होगी। प्लीज़ इसको आगे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।